Guys welcome back to our channel Unreachable. आज की वीडियो में बताऊंगा, अगर आपको भी Fampay अकाउंट में प्रॉब्लम आ रही है कि जब आप अपनी अकाउंट से जब यूपीआई आईडी को रजिस्टर करने की कोशिश कर रहे हो तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है कि लिखा आ रहा है UPI ID registration has been post, तो ऐसा कुछ लिखा आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें आज की वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी नई नई इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए। तो दरअसल ये प्रॉब्लम तब आती है जब हम जो यूपीआई आईडी रजिस्टर करते हैं तो Fampay अकाउंट का सर्वर डाउन हो जाता है, तो या फिर इसका जो सर्वर है वो अंडर मेंटेनेंस चला जाता है, तब ये प्रॉब्लम आती है। तो आपको ध्यान रखना है, जब भी आप रजिस्टर करने की कोशिश करो, कभी रात को ग्यारह बजे के बाद करो या फिर सुबह पाँच बजे छः बजे से पहले पहले, तो इस टाइम के बीच आप रजिस्टर करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर बाई चांस फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो इसके दो तीन रीज़न हो सकते हैं। दो तीन रीज़न में क्या है, अगर आपका जो बैंक है जिससे आप रजिस्टर करने की कोशिश कर रहे हो यूपीआई आईडी, उसने आपको परमिशन नहीं दी है कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए आपने जो अपना डेबिट कार्ड है उसको इनेबल नहीं किया, तो आपको वहाँ अपने जो बैंक है उसको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए उसको पहले वैलिड करना पड़ेगा, वहाँ से सारी परमिशन लेनी पड़ेगी, तो वो कर लीजिएगा। अगर फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो एक बार अपने जो बैंक है उसके कस्टमर केयर से बात कर लीजिएगा और उनको बताना कि आपको ये प्रॉब्लम आ रही है। अगर उन्होंने अपने साइड से कुछ जो रिस्ट्रिक्शन लगाई होगी वो रिलीज़ कर देंगे और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। मुझे भी ये प्रॉब्लम आ रही थी और मैंने भी ये मेथड अप्लाई किया, मेरी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई थी। तो आपको भी सेम मेथड अप्लाई करना है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।